हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। हाँ, मेरी चैनल में आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ एक टॉपिक शेयर करने वाली हूँ जो कि बहुत अच्छा सा और आप लोग कुछ जानने का आ, आ, ये है टॉपिक जो कि जानने का ज़रूरी है। आ, और प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरा एक रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे चैनल में न्यू हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ
चूड़ी के बारे में और चूड़ी को कैसे पहना जाता है और किस टाइम में पहनना सही है और हाँ, हम लोग बस वही बारे में जान जानेंगे आज। ना भी मुझे पता है, मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। चूड़ी पहनने का जो सटीक तरीका होता है, हाँ, चलिए वो जानते हैं। आप लेडीज़ हो तो इसको तो मानना ज़रूरी होता है। प्राचीन कालों से ये माना जाता है कि चूड़ी पहनने से आ, जो नारियों का सौंदर्य और सौभाग्य होते हैं वो ही बढ़ता है। इसीलिए हम लोग चूड़ी मतलब जो लेडीज़ होते हैं वो चूड़ी पहनना सही होता है। और चूड़ी पहनने से सौंदर्य का जो वृद्धि होता है और स्वास्थ्य के लिए भी बहुत मतलब अच्छा होता है। हाँ, चूड़ी जो आकृति होता है वो गोल होता है, इसीलिए माना जाता है कि चंद्र और बुध बुध जो ग्रह होता है वो प्रतीक होता है चूड़ी, इसीलिए चूड़ी को हम लोग पहनते हैं। चूड़ी पहनने से हम लोग का जो स्वास्थ्य के लिए बहुत उत्तम होता है, उत्तम मानते हैं, इसीलिए स्वास्थ्य के लिए बहुत मतलब हितकर होता है। तो इसीलिए हम लोग चूड़ी पहनते हैं। चूड़ी को सही तरीके से पहनने से ना हम लोग का जो वैवाहिक जीवन होता है उसी में बहुत अच्छा मतलब होता है और बहुत कुछ मतलब चूड़ी पहनने से बहुत आप लोग जान पाएंगे, हम लोग का शांतिमय होगा वैवाहिक जीवन। और इसीलिए चूड़ी को सही तरीके से पहनना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं चूड़ी को आ, कैसे किस नियम से हम लोग को पहनना चाहिए। हम लोग ना जब भी आप लोग चूड़ी को बाहर मार्केट से खरीदी कर लाते हो उसका भी एक नियम रहता है, उसको अच्छे से मानो तो बहुत अच्छा होता है। जब भी चूड़ी को मार्केट से लाते हो आप लोग कभी भी जो मंगलवार होता है और शनिवार को बिल्कुल भी ना लाए, क्योंकि ना वो दिन अच्छा नहीं होता है। इसीलिए आप लोग जब भी भी चूड़ी लाते हो और जो भी सोमवार हो गया, मंग सोमवार बुधवार हो गया, आप लोग शनिवार और मंगलवार को छोड़कर आप कभी भी चूड़ी को जो, जो भी मतलब बार होता है उस टाइम आप लोग ला सकते हो मार्केट से। हम लोग जब भी भी जो नया चूड़ी पहनते हैं ना, हम लोग जो गोरी माँ होता है उस स्मरण करके चूड़ी पहनना बहुत अच्छा माना जाता है। और जब भी भी चूड़ी पहनो ना मॉर्निंग टाइम और जो इवनिंग का टाइम होता है, वो बहुत अच्छा होता है। उस टाइम आप लोग चूड़ी पहन सकते हो। और जो मॉर्निंग में हम लोग चूड़ी पहनते हैं ना, नहाने के बाद आप लोग चूड़ी पहन सकते हो। बस खाली पेट नहीं होना चाहिए, आप कुछ खा सकते हो, खा के आप लोग चूड़ी मतलब आराम से पहन सकते हो। खाली पेट में नहीं पहनते हैं और इसीलिए हम लोग चूड़ी को मॉर्निंग का टाइम पहन पहनने से अच्छा होता है। और अनमैरिड जो भी है मतलब लेडीज़ लोग वो कोई भी चूड़ी पहन मतलब पहन सकती है। और हम लोग जो जब मैरिड मतलब हो जाते हैं, मैरिड के बाद आ, मतलब आप ना ब्लैक कलर का चूड़ी नहीं पहनना, आ, क्योंकि ना ब्लैक कलर बोलते हैं कि अच्छा नहीं होता है, इसीलिए मैरिड के बाद हाँ ब्लैक कलर का चूड़ी नहीं पहनते। आप लोग आप लोग को तो पता होगा जो शादी के दिन ही ब्लैक कलर कुछ भी यूज नहीं करते हैं और इसीलिए हम लोग ब्लैक कलर चूड़ी भी नहीं पहनते हैं शादी के बाद। और ब्लैक कलर को छोड़ के और जो भी कलर होता है उसको आप लोग आराम से पहन सकते हो, हाँ, कोई दिक्कत नहीं है। और माना जाता है कि रेड कलर और पिंक कलर का चूड़ी बहुत ही अच्छा होता है। हाँ, वैवाहिक के जीवन में शांति और बहुत अच्छा लाता है, इसीलिए रेड और पिंक कलर का चूड़ी बहुत अच्छा होता है। और मतलब जो भी मतलब शादी मतलब जिसका लेट हो रहा है जो लड़की का, हाँ, वो ना दुर्गा माँ को जो रेड कलर का चुन्नी होता है और रेड कलर का चूड़ी, हाँ, वो देने से बोलते हैं कि शादी जल्दी हो जाता है। और ये बोलते हैं, बस मैं मुझे जितना पता है मैं आप लोग के साथ वही शेयर कर रही हूँ। और बोलते हैं कि येलो कलर का चूड़ी जो होता है, येलो कलर चूड़ी बहुत अच्छा माना जाता है संतान के लिए, संतान प्राप्ति के लिए भी बहुत अच्छा होता है येलो कलर का चूड़ी आप लोग पहन सकते हो। और चूड़ी को तो हम लोग पहले तो बहुत मतलब पहनते थे, बहुत ज़्यादा ज़्यादा चूड़ी पहनने मतलब पहनते थे। और अभी तो हो गया है मॉडर्न हो गया है, हाँ, इसी इसी वजह से कोई सब तो बस एक दो तीन चूड़ी पहनने से बहुत हो जाता है। और बोलते कि ज़्यादा चूड़ी पहनने से ना मतलब पति का उम्र लंबा होता है, इसीलिए इससे माना जाता है। और भी बोलते हैं कि सोना चूड़ी और जो रूपा का होता है वो चूड़ी पहनने से ना जो शरीर होता है वो सही रहता है। और इसको ना हम लोग मतलब सही मात्रा से पहनने से अच्छे से मतलब वो बहुत अच्छा होता है। और सोना चूड़ी तो ज़रूर पहनना चाहिए क्योंकि ना शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, हमेशा स्वस्थ स्वस्थ रहेंगे चूड़ी पहनने से और पति का उम्र भी लंबा होता है, ऐसे बोलते हैं। बस हम लोग मानेंगे तो सही है, नहीं मानेंगे तो भी आ, वो बस हम लोग के ऊपर ही डिपेंड करता है कौन क्या करेगा आ, इसीलिए। और आ, बोलते हैं कि बहुत पूरा आगे होता है, आगे मतलब था ना, पूरा हाथ के ऊपर से ज़्यादा बहुत चूड़ी पहनते थे। ऐसे पहनने से बहुत अच्छा होता है पति का, पति के लिए, पति का स्वास्थ्य अच्छा रहता है, इसीलिए पहले बहुत मानते थे। और अभी का टाइम तो ऐसा हो गया है और कोई भी चूड़ी पहनने को पसंद नहीं करते हैं। हाँ, और किसी के बारे में मैं क्या बोलूँ, तो मैं खुद के बारे ही बोल बोलती हूँ बस। हाँ, मुझे मतलब जितना पसंद है, मुझे बहुत पसंद है हाँ चूड़ी पहनना। हाँ, क्योंकि ना और चूड़ी को ना आप हाँ बहुत सारे कलर जो होता है ना, सारे कलर चूड़ी आप लोग पहन सकते हो। और और एक बात बोलूँ, चूड़ी को ना हम लोग जब भी पहनते हो, चूड़ी जो टूट जाता है और जो चूड़ी मतलब हाथों में ना जो टूट गया जो चूड़ी होता है मतलब फट जाता है, वो उस टाइप का चूड़ी ना नहीं पहना जाता है, नहीं वो पहनने से बहुत ख़राब होता है। इसीलिए जो फटे हुए चूड़ी वो पहन नहीं पहनना चाहिए और उसको जल्दी से जल्द निकालना चाहिए। उसके बाद आप लोग नया पहन सकते हो। और जो भी चूड़ी पहनने का जो मतलब हाँ कैसे पहनते हैं चूड़ी, मतलब होता है ना हाथ में नहीं घुसता है, कभी-कभी हाँ, फट जाता है मतलब हाथ में घुसने से पहले। और आप लोग ना हाथ में एक पॉली बैग जो होता है उसको दे के आप लोग पहनोगी तो चूड़ी आराम से अंदर जा सकता है। हाँ, वो एक आ, आ, मतलब ऐसा ट्रिक है, उसको ज़रूर मतलब आप लोग ट्राई करना। और एक ट्रिक होता है जो कि हाँ मतलब साबुन हाथों में भी चूड़ी पहनने से ना आराम से अंदर घुस जाता है चूड़ी, और इसको भी ज़रूर अप्लाई करना, बहुत वो से सही तरीका होता है चूड़ी पहनने का, और चूड़ी नहीं भी टूटेगा। और एक बात मैं बोलूँ, ध्यान से सुनना फ्रेंड्स, और चूड़ी जो टूट जाता है, हम लोग कभी-कभी होता है ना इधर उधर फेंक देते हैं, वो बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि ना चूड़ी आ, मतलब भगवान जी के पास पूजा भी होता है और चूड़ी को बहुत भगवान जी के तरह मानते हैं, और इसीलिए चूड़ी को जब भी, भी टूट जो टूटी हुई चूड़ी को ना हाँ, आप लोग पानी में हाँ, डाल सकते हो। पानी जो जब भी पानी जहाँ मतलब नदी हो गया, हाँ इस तरह मतलब जहाँ आप लोग का पैर नहीं जाते होंगे उस मतलब वो वाला जो प्लेस होता है वहीं पे चूड़ी को फेंकना ना सही होता है, इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए चूड़ी को। और फ्रेंड्स बस ये था आज का वीडियो।
ये मैं आप लोग के साथ शेयर की हूँ।
और जितना मुझे पता था मैं आप लोग के साथ शेयर की हूँ। और चूड़ी को पहनने का सही मतलब तरीका होता है, हाथ में जब मतलब काम बहुत करते हैं, हाथ पूरा रूखा रूखा हो जाता है, चूड़ी पहनने से टूट भी जाता है। इसीलिए जब भी, भी चूड़ी पहन लो, पहन जब पहनना मतलब है आप उससे पहले हाथ को अच्छे से मतलब आप शैम्पू या साबुन लगा के चूड़ी को आराम से पहन सकते हो। और एक तरीका है जो कि जो आता है पॉली बैग, उसको भी आप हाथ में लेकर उसको चूड़ी पूरा आसानी से अंदर घुस जाता है, उस टाइप का भी आप चूड़ी पहन सकते हो। बस ये था मेरा आज चूड़ी के बारे में कुछ। तो I hope आप सबको अच्छा लगे ये वाला वीडियो। तो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना फ्रेंड्स। तो फिर मिलती हूँ आप सबको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।